क्या एश्वर्या राय और अभिशेग बच्चन के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है इनके रिष्टे में कड़वाहट आ गई है और ये दोनों अलग हो गए हैं देखिए एश्वर्या के एक पोस्ट ने संसनी मचा दी है एश के क्रिप्टिक पोस्ट को देख कर लोग कि किसम की बातें करने लग गए हैं एश्वर्या के एक लेटिस्ट पोस्ट ने सोशल मीडिया पर अफवाहों के बादल को और घना कर दिया है यहां तक कि खबरें छप रही हैं कयास लगाए जा रहे हैं कि एश और अभिशेग के बीच में सब कुछ पहले जैसा नहीं रहा है इसलिए दोनों अलग अलग रह रहे हैं तो आखिर इन खबरों की सच्चाई क्या है और एश ने आखिर किस टाइप का पोस्ट किया था जिसके बाद से उनके और अभिशेग की सेपरेशन की खबरों ने तूल पकड़ लिया आईए जानते हैं इस खबर को एकदम डिटेल म दरसल अश्वरिया राय अपने सोशल मीडिया पर अपनी और बेटी अराध्या के साथ पोस्ट शेयर करती रहती हैं जिनमें कभी अभिशेग नजर नहीं आते ऐसे में लोगों ने इन बातों को पकड़ लिया था और कयास लगाने लग रहे थे कि अश्वरिया राय और बेटी अराध्या के साथ मनाया वही दिवाले भी उन्होंने अकेले ही सेलिब्रेट की थी और अब इस बात को हवा एश्वरिया राय के एक पोस्ट ने दे दी है एश ने एक पोस्ट शेयर किया है जिसको देखने के बाद अब पबलिक ये मानने लगी है कि दोनों का पल अ पोस्ट की थी एश ने अपनी बेटी अराध्या और अपने लेट पिता की एक साथ तस्वीरें शेयर की उन्होंने अपने पिता के साथ अपनी भी तस्वीर शेयर की और एक और फोटो में वे अपनी मा और बेटी संग नसर आ रही थी जबकि बैक्ग्राउंड में उनके प शेक संग एक भी तस्वीर शेर नहीं की एश्वर्या ने पोस्ट शेर करते हुए कैप्शन में लिखा आपको हमेशा प्यार करती हूँ सबसे प्यारे प्यारे डैडी अज्जा सबसे प्यारे काइंड देख भाल करने वाला मजबूत काइंड हाटेड और नेग आपकी जैसा क कोई नहीं कभी नहीं जन्म दिन की शुप काम ना आए प्रेयर इंसाइड हमें आपकी बड़ी याद आती है जैसे ही इनों ने इन तस्वीरों को पोस्ट किया वैसे ही उनके और अभिशेक बच्चन के अलग होने की चर्चा तेज हो गई सोशल मीडिया से लेकर खबरों में और लोगों के जुमा पर बस एक ही बात चलने लग गई कि आश और अभिशेक अलग अलग रह रहे हैं दोनों अब साथ नहीं रहते अराध्या और अभिशेक के साथ कोई फोटो ना होने की वज़े से या बहुत कम होती है लोग कयास लगा कि ये पावरफुल कपल अलग हो गए हैं लोगों ने तो सवालों की बॉच्छार भी शुरू कर दी है हाना कि इस पर बच्चन परिवार ने कुछ भी नहीं कहा है अब ऐसे में आश और अभिशेक के फैंस को वेट है कि आश और जुनियर बच्चन सामने आएं और चल रही ख़बरों पर कुछ क्लियर्फिकेशन दें